चाइना जिस तरीके से अपनी ताकत को प्रदर्शित कर रहा है, अब उसके लूप होल्स भी दिखने लगे हैं, यानी कि इसकी कमजोरियां भी सामने आने लगी है। भले ही चाइना अपने डिफेंस एक्सपोर्ट को लगातार बढ़ा रहा है, लेकिन चाइना अभी तक high end fighter jet market में अपनी पहुंच नहीं बना पाया है। कागजों पर भले ही चाइना अपने जे टेन और जे ट्वेंटी फाइटर जेट को काफी प्रभावशाली दिखाता है और जे ट्वेंटी की तुलना एफ ट्वेंटी टू रैप्टर और एफ थर्टी फाइव से वो करता है। हालांकि इन जेट विमानों ने कभी रियल दुनिया में किसी तरीके का अनुभव प्राप्त नहीं किया है और चाइना की वायुसेना ने कभी अंतर्राष्ट्रीय अभ्यास या फिर वास्तविक जंग में हिस्सा नहीं लिया है। यानी कि बात साफ हो जाती है कि कोई प्रूवन ट्रैक रिकॉर्ड नहीं है इनका, इसीलिए जो संभावित खरीदार हैं वो इसे लेने से पीछे हटते हैं। भले ही दोस्तों चाइना ने रशिया के मॉडलों पर निर्भरता कम करने के लिए अपने खुद के जेट इंजन बनाने शुरू कर दिए, लेकिन मैं आपको बता दूं कि एक विश्वसनीय और हाई परफॉर्मेंस वाला जेट इंजन बनाना काफी जटिल काम है, जबकि चाइना के इंजन ऑपरेट हो रहे हैं और चाइना के जो जेट इंजन है वो रशिया की तुलना में ज्यादा महंगे, इसलिए कई बार जे एफ सेवनटीन जैसे फाइटर जेट की बिक्री में बाधा भी आती है। इससे साफ पता चलता है कि तकनीकी रूप से चाइना का कोई भी फाइटर जेट वॉर प्रूवन नहीं है। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि चाइना का जो राजनीतिक संबंध है अपने पड़ोसी देशों के साथ, खासकर कि दक्षिणी चीन सागर में, इसे लेकर भी कई देश इससे हथियार खरीदने से परहेज कर रहे हैं। यानी कि चाइना की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है क्वालिटी कंसर्न्स, यानी कि गुणवत्ता संबंधी चिंताएं, इंजन के हर्डल्स, क्योंकि चाइना के जो स्वदेशी इंजन है उनकी हाई प्रोडक्शन कॉस्ट है, और राजनीतिक प्रभाव यानी कि विदेश नीति। सब जानते हैं चाइना किस तरीके से अपने आप को गलत तरीके से आगे बढ़ा रहा है।